Hello friends, welcome to ixamBee. I am Susheel Ragade, ex manager Reserve Bank of India. और ixamBee पे हम आपको पचास परसेंट फास्टर तरीके से पढ़ाते हैं, यानी कि आपको क्रिस्प कंटेंट देंगे और आपका वन थर्ड टाइम यहाँ पर सेव होगा। तो ये देखिए, ये न्यूज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। आज जैसे ही सुबह मैंने न्यूज़पेपर पढ़ा है, मॉर्निंग में मैं daily ten newspaper go through करता हूँ और उसमें के जो जो इंपॉर्टेंट क्लिपिंग्स है वो टेलीग्राम चैनल पे पोस्ट करता हूँ। अगर आप मेरे टेलीग्राम चैनल पे नहीं है तो वहाँ पे ज्वाइन कर लीजिए, मैं लिंक देता हूँ। और चलिए ये न्यूज़ देखते हैं। यहाँ पर क्या है, फाइनेंस मिनिस्ट्री ने कहा है कि जो पांच बैंक है out of twelve public sector banks, उनको थोड़ा सा उन्होंने एक कॉशन या वार्निंग जैसे दिया है। कौन से कौन से ये बैंक्स है और क्या इसका रीज़न है वो हम देखते हैं। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। और उससे पहले देखो, अगर आप, मैंने रात को वीडियो अपलोड किया था, I think आप में से कुछ लोगों ने देखा होगा, कुछ लोगों ने नहीं देखा होगा। N I C L A O जो बेस्ट जॉब है इंश्योरेंस सेक्टर का, आपको पता है बैंकिंग में आपके जॉब्स होते हैं। उसके बाद एल I C यानी कि जनरल इंश्योरेंस है, लाइफ इंश्योरेंस है, और ये N I C L ये जनरल इंश्योरेंस है, यानी कि लाइफ छोड़ के बाकी जो इंश्योरेंस होता है ये इंश्योरेंस कंपनी प्रोवाइड करती है। वैसे चार इंश्योरेंस कंपनी है जनरल इंश्योरेंस कंपनी, उसमें से तीन का फाइनेंशियल सिचुएशन थोड़ा सा ख़राब है और वही मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा कि वो उन्होंने नॉर्म्स फॉलो नहीं किए, इसलिए थोड़ा सा वो वीक में है। N I C L A O का बहुत अच्छा स्ट्रॉन्ग बैलेंस शीट है, तो इसको आपको ज्वाइन करना है। तो ये सारी पोस्ट है, क्या क्या क्वालिफिकेशंस है, ये उसका पैटर्न है, आप इसको डेफिनेटली ट्राई कीजिए। और इंजीनियर जो है वो दो तीन पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, उनको क्या करना है उसके लिए मैंने एक वीडियो बनाया था, वो आप देख लीजिए। अभी देखिए, ये मतलब फाइनेंस मिनिस्ट्री ने क्या कहा, ये पांच बैंक है, Bank of India, Punjab National Bank, UCO Bank, Canara Bank and Punjab and Sind Bank. तो ये बैंक ने क्या किया है, RBI का क्या होता है, एक्सपोजर नॉर्म्स होता है। Reserve Bank of India norms related to large exposure framework, single borrower limits and group borrower limits. यानी कि मान लीजिए कोई एक एग्जाम्पल है, मान लीजिए टाटा है या रिलायंस है या गोदरेज है, ये बहुत बड़े ग्रुप्स है। तो यहाँ पे क्या होता है कि कुछ नॉर्म्स है जहाँ पे अगर आप किसी एक कंपनी को एक कंपनी को मान लीजिए पाँच परसेंट या छः परसेंट या दस परसेंट देते हैं, ठीक है, एक कंपनी को, और वो कंपनी को कुछ प्रॉब्लम होता है तो आपका रिस्क बढ़ जाता है। इसी तरीके से अगर आप कोई ग्रुप ऑफ कंपनीज को देते हैं, मान लीजिए रिलायंस है या अडानी है या कोई भी ग्रुप पकड़ लीजिए, उनको मान लीजिए बीस परसेंट सारे कंपनीज मिला के देते और उस ग्रुप में प्रॉब्लम हो गया तो बैंक का प्रॉब्लम आएगा। इसीलिए, और ये जो बैंक है पांच बैंक, इनका प्रोफाइल ऐसा है कि ministry pointed out that the top ten borrowers of five public sector bank constituted more than ten percent of their outstanding credit. यानी कि इनका मान लीजिए इन्होंने हजार करोड़ का लोन दिया है, तो जो टॉप टेन बोरोवर्स है इनको मिला के हंड्रेड करोड़ का लोन दिया है, ठीक है। यानी कि ये दस बोरोवर है टॉप, ये मिला के टेन परसेंट कॉन्सेंट्रेशन यहाँ पर हो रहा है। तो ये जो है ये काफ़ी रिस्की सिचुएशन है, ऐसा नहीं करना है। अदरवाइज ऐसे काफ़ी सारे नॉर्म्स जो होते हैं रेगुलेटरी बॉडी जैसे R B I है या I R D A है, ये बैंकों को या इंश्योरेंस कंपनी को सेंड करते हैं। अगर उन्होंने फॉलो नहीं किया तो आगे जाके ये प्रॉब्लम में आ सकते हैं, क्योंकि आपको पता है कि कितना भी बड़ा ग्रुप है कभी भी बैंकरप्ट हो सकता है। हमने हिस्ट्री में सहारा का एग्जाम्पल देखा है, ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स है जो पूरी कंपनी, जैसे रिलायंस का जो दूसरा ग्रुप है अनिल अंबानी वाला, उनके भी बहुत सारे कंपनीज बैंकरप्ट हो गए। तो अगर आप ऐसे कंपनी को लोन देंगे और वो कंपनीज प्रॉब्लम में आ जाएगी या उनकी ग्रुप वाली कंपनीज प्रॉब्लम में आ जाएगी, तो जो बैंक्स है वो प्रॉब्लम में आ जाएंगे। इसीलिए डाइवर्सिफाई करना है। और R B I के ये एक्सपोजर नॉर्म्स है, तो आपको कमेंट सेक्शन में मुझे दो चीज़ें बतानी है। सिंगल बोरोअर को कितना एक्सपोजर लिमिट दे सकते हैं मैक्सिमम, दो तीन पाँच दस पंद्रह, और जो ग्रुप है उसको कितना देना है। ये दो चीज़ें आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है, एग्जाम में आ सकता है। ठीक है, ये पूरी न्यूज़ मैंने आपको दी है, यहाँ पे आप जाके देख सकते हो। और N I C L A O का अगर आपको गाइडेंस लेना है तो आप यहाँ पे कॉल कर सकते हैं। हमारा काफ़ी अच्छा रिजल्ट लास्ट टाइम आया था। बस यहाँ पे मुझे इतना ही आपको बताना था। कुछ डाउट है इस न्यूज़ के बारे में तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you for watching this video and all the best for your studies and upcoming examinations.